तो एक अच्छी बॉडी हर किसी की चाहत होती है पर बहुत बार कड़ी मशक्कत करने के बाद भी हम उतना मसल साइज और स्ट्रेंद गेन नहीं कर पाते हैं जितना के हम चाहते हैं तो आज की वीडियो में मैं आपको बहुती महतरपून बारा गलतियों के बारे में बताऊंगा जो कि आपको आपकी मन पसंद बॉडी साइज पाने से हो सकता है रोक रही हैं प्लीज वीडियो को एंट तक तो जरूर देखें ताकि आपसे कोई भी वैलियूबल इंफोमेशन मिस ना हो तो दोस्तों जो सबसे पहली बड़ी गलती है वह है कि प्रॉपर टाइंग से रात को ना सोना और आठ से नौ घंटे की स्लीप साइकल को कम्प्लीट ना करना अगर आप ये अब्जर्व करेंगे तो पाएंगे कि खासकर यंग्स्टर्स जो हैं वह हैं रात के ती होर्मोन ज्यादा बनता है और जब तक यह होर्मोन हमारे श्रीर में ज्यादा मत्रमें रहेगा हमारा श्रीर कभी भी मसल्स को पूरी तरह से डेवलप नहीं कर पाएगा तो इसलिए दोस्तों रात को सोने और सुबह जागने का टाइम तो जुरूर निर्धारित करें दूस हमारे बॉड़ी को कोई नीट फील नहीं होती है अपने आपको डेवलप करने की इसलिए आपने जितने भी अपने जिम के दिन बांध रखे हैं उस दिन तो पका जिन जाए तीसरी गलती है प्रॉपर फॉर्म के साथ एक्सराइज ना करना जब एक्सराइज करते वक्त हमा के लिए हमेशा हमें एक्सराइज प्रॉपर फॉर्म के साथ ही करनी चाहिए चौती गलती है हैवी वेट लिफ्टिंग करने से बचना और ज्यादा रेप्ट लगाना आपने भी जिम में देखा होगा कि बहुत सारे यंग्स्टर्स हैं जो कि एक हलका सा डंबल लेके उससे 15-20 रप लगाते रहते हैं ऐसा करने से कभी भी हमारी बॉड़ी ग्रो नहीं करेगी हमें अपनी बॉड़ी को ग्रो करने के लिए उसे कोई रीजन देना होता है जब हम ज्यादा भारी वजन उठाते हैं तो इससे हमारे मसल्स के उपर लोड़ परता है और उन्हें नीट फ ज्यान उस मसल्स के उपर ही होना चाहिए हमें उसमें पूरी तरह से कॉंट्रैक्शन करनी चाहिए तब जाके वह मसल्स पूरी तरह से एक्टिव हो पाता है छटी गलती है मल्टी जॉइंट कंपाउंड मूवमेंट ना करना और मशीन पर ज्यादा समय बिताना दोस्तों ज करने से हमारा सिंगल बॉड़ी पार्ट आइसोलेट होता है आप अपने वर्काउट में कम से कम दो कंपाउंड मूवमेंट और दो आइसोलेटिंग एक्सेसाइज को करें साथ वी गलती है कि आपने वर्काउट को बहुत ही ज्यादा जल्दी चेंज कर देना हर वर्काउट को करीब 3,5-2 मुहीने करें तो ज्रूरatif आपने वर्काउट को बिलकुल हीigs करके लंबे समय तक करते रहते रहे genres जीलेख अव़ एक आपमरी वर्काउट में ब्न करना लीत्सरह औरba फैया दोọदियो और फज्याख अचल्ерж काना बंद कर देते हैं अच्छे से heavy weight lifting exercise भी करते हैं पर वह लोग enough rest days नहीं लेते हैं। तो इसलिए दोस्तों हमेशा 2-3 दिन exercise करने के बाद एक दिन की rest तो ज़रूर करें। 10 भी गलती है बहुत ज़्यादा cardiovascular exercise को करना। कार्डियो हमारे दिल की सिहत के लिए बहुत ही अच्छी होती है और fat कम करने के लिए भी इसका भरपूर इस्तमाल करा जाता है। पर जब हमारा लक्षे खास कर muscle gain करने का होता है तब कार्डियो भी अगर हम बहुत ज़्यादा करें तो तो इससे हमारी body में कम energy रह जाती है। हम weight lifting अच्छे से नहीं कर पाते हैं और इसका सीधा असर हमारे muscle size के ऊपर पड़ता है। 11 भी गलती है कम खाना खाना muscle size को gain करने के लिए हमेशा हमारे body को calories overload condition में रहने की ज़रूरत पड़ती है और यह भी बहुत पाया गया है कि लोग enough protein को consume नहीं करते हैं। दोस्तों अगर हम अच्छे से खाना या आफ़े protein को नहीं लेंगे तो हमारे body muscles को fit develop नहीं कर पाएगे। तो इसलिए अगर आप muscle size को gain करना चाहते हैं तो आपके diet भी बहुत अच्छी होनी चाहिए। और सबसे आखरी गलती है अपने workout routine और diet का record ना रखना। अगर आप एक same ही वजन की exercise बहुत समय से करते आ रहे हैं तो ऐसा करने से भी आपके शरीर को इसका कोई फायदा नहीं मिलेगा। तो इसलिए हमेशा दोस्तों आप कौन सी exercise करते हैं, कितना वजन उठाते हैं, क्या आपकी diet हैं इस चीज़ को record तो ज़रूर करा करिए। अगर आप इनके उपर पूरी तरह से ध्यान देंगे। मैं यकीन से कहता हूं कि आपके muscle size को बढ़ने से कोई भी नहीं रोक सकता है। मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से इस topic के उपर आपकी जानकारी बढ़ी होगी।